तो प्रत्याशी या उनके समर्थक खुद बैठ के देख रहे हैं कि सीसीटीवी के माध्यम से ईवीएम मशीनें किस प्रकार सुरक्षित रखी गई हैं। निष्पक्ष सुनिश्चित कराने के लिए पुलिस की तरफ से सारे विधानसभा कक्षों में सीआरपीएफ की टुकड़ी लगाई गई है, तो किसी प्रकार की समस्या आने की संभावना है ही नहीं। फिर भी यदि कोई जानबूझकर गड़बड़ी पैदा करना चाहता है, बदमाशी करना चाहता है, उससे निपटने के लिए हमारे पास पर्याप्त इंतजाम हैं।
10 मार्च को उत्तर प्रदेश में मतगणना होनी है और मतगणना पर पूरे प्रदेश की नज़र है और ऐसे में सुरक्षा व्यवस्था सबसे ज़्यादा चाक चौबंद होनी चाहिए और जिनके कंधों पर इसकी जिम्मेदारी है खासतौर पर लखनऊ में, उन वो हमसे बात करने के लिए मौजूद हैं लखनऊ के commissioner D K Thakur, police commissioner D K Thakur ji. Sir, एक बड़ी जिम्मेदारी है कल, क्योंकि लगातार ये देखा जा रहा है, चाहे वो वाराणसी की बात हो या अन्य जगहों की बात हो, जहाँ ईवीएम को लेकर जो बवाल लगातार चल रहा है, एक बड़ी जिम्मेदारी होगी कल आप लोगों के ऊपर, क्योंकि पावर सेंटर पूरा लखनऊ में होगा। कल के लिए क्या तैयारियां हैं?
आप सही कह रहे हैं, लेकिन मैं आपको ये भी अवगत कराना चाहूँगा और आपके माध्यम से आपके श्रोताओं को, दर्शकों को, लखनऊ में इस बार जो मतदान की प्रक्रिया तेईस फरवरी को संपन्न हुई, काफ़ी ऐतिहासिक रही। न केवल यहाँ शांतिपूर्ण मतदान हुआ, अपितु यहाँ पर मतदान का प्रतिशत भी साठ प्रतिशत को पहली बार क्रॉस किया, जो कि लखनऊ के इतिहास में पहली बार उपलब्धि थी। तो ये प्रशासन की, पुलिस की बड़ी उपलब्धि थी। जहाँ तक ईवीएम मशीन वाली बात हुई, आपने देखा होगा लखनऊ में तेईस फरवरी को मतदान संपन्न हुआ, कल मतगणना होनी है, आज नौ तारीख हम लोग यहाँ खड़े हैं, आपसे बात कर रहे हैं। इस बीच में ईवीएम मशीन लेकर कोई शिकायत समस्या समाज यहाँ नहीं आई। हम लोग इसको सुनिश्चित किए हुए हैं, जहाँ ईवीएम स्ट्रांग मशीन रखे हुए हैं वहाँ पर हम लोगों ने सीआईएसएफ सुरक्षा लगाई है, सिविल पुलिस लगाई है। हम स्वयं डीएम साहब के साथ जाकर कई बार भ्रमण कर चुके हैं, सारी व्यवस्था देख चुके हैं। वहाँ अंदरूनी सारी व्यवस्था की सीसीटीवी लगाई गई है, सीसीटीवी फीड बाहर दिया गया है जहाँ प्रत्याशी लोग खुद बैठे हुए हैं। तो प्रत्याशी या उनके समर्थक खुद बैठ के देख रहे हैं कि सीसीटीवी के माध्यम से कि ईवीएम मशीनें किस प्रकार सुरक्षित रखी गई हैं। अब हमारा फाइनल चरण है मतगणना का। मतगणना अब निष्पक्ष रूप से हम लोग सुनिश्चित कराएंगे। निष्पक्ष सुनिश्चित कराने के लिए पुलिस की तरफ से सारे विधानसभा कक्षों में सीआरपीएफ की टुकड़ी लगाई गई है। सारे विधानसभाओं में जहां भी मतगणना होगी वहां मतगणना निष्पक्ष हो, पारदर्शी हो, कोई समस्या ना हो, इसको सुनिश्चित करने के लिए भारत निर्वाचन आयोग ने अलग से ऑब्जर्वर नियुक्त किए हैं। हर एक विधानसभा में अलग अलग ऑब्जर्वर हैं, जो कि जब कल स्ट्रांग रूम खुलेगा तब से लेकर के जब तक अंतिम result घोषित नहीं होता है तब तक वहाँ मौजूद रहेंगे। तो किसी भी पार्टी प्रत्याशी को, उसके अभिकर्ता को, प्रतिनिधि को किसी प्रकार कोई शिकायत हो, तत्काल ऑब्जर्वर महोदय संज्ञान ला सकते हैं, सीईओ यूपी संज्ञान ला सकते हैं, भारत निर्वाचन आयोग संज्ञान ला सकते हैं।
सर, ये पूरा एक सिस्टम बनाया गया है, लेकिन विपक्षी दल जो हैं खास तौर पर वो लगातार ये आरोप लगा रहे हैं कि कहीं ना कहीं चीज़ें गड़बड़ की जा रही हैं और इसमें शासन प्रशासन को भी वो घेरे पर ले ले रहे हैं। तो ऐसे में अगर कोई स्थिति कल आती है, क्योंकि हार और जीत सुनिश्चित, कोई एक दल जीतेगा कोई एक दल हारेगा, हारने वाले अगर इस तरीके के कल बवाल कुछ करते हैं या कुछ भी अनहोनी होने की अगर दशा दिखती है, तो उस चीज़ों के लिए आप लोगों ने क्या तैयारियां की हैं?
देखिए, मैं यही कहना चाहूँगा, जब हम अपना सारा कार्य पारदर्शी तरीके से करेंगे, निष्पक्ष तरीके से करेंगे, तो किसी प्रकार की समस्या आने की संभावना है ही नहीं। फिर भी यदि कोई जानबूझकर गड़बड़ी पैदा करना चाहता है, बदमाशी करना चाहता है, तो उसको निपटने के लिए निपटने के लिए उससे निपटने के लिए हमारे पास पर्याप्त मुकम्मल मुकम्मल इंतजाम हैं और हम सुनिश्चित करेंगे किसी प्रकार गड़बड़ी ना होने पाए। यदि कोई गड़बड़ी करता है तो उसके खिलाफ कठोरतम कार्रवाई की जाए।
सर, अंतिम सवाल है सिर्फ कि जब मतगणना हो जाएगी और उसके बाद जिस तरीके का किसी लोग जो खुश होते हैं, उनके जो उल्लास होते हैं वो ज़्यादा ना बढ़े या जो दुख हैं उनमें कोई कंट्रोवर्शियल ना हो, क्योंकि चुनावों के बाद भी एक उत्तर प्रदेश की परिपाटी रही है कि बहुत जगहों पर देखा जाता है कि स्थितियां आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है, तो उनके लिए कुछ आपने अलग से निर्देश खासतौर पर लखनऊ के लिए जारी किए हों?
जी, हमारे जहाँ जहाँ संवेदनशील क्षेत्र हैं वहाँ पर हमारी पुलिस फोर्स अलग से रहेगी, पिकेटिंग रहेगी, पेट्रोलिंग होती रहेगी और जो भी हमारे निर्वाचित प्रत्याशी होंगे उनको पुलिस सुरक्षा में उनके घर तक या उनके कार्यालय तक हम लोग पहुँचाएंगे।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद Global Voice से बात करने के लिए। ये थे पुलिस कमिश्नर डी के ठाकुर, जिनका साफ तौर पर कहना था कि उत्तर प्रदेश में जो चुनाव हो रहे हैं पूरी पारदर्शिता से हुए, पूरी संवेदना के साथ सारी चीज़ें की गई हैं और लखनऊ में भी सकुशल जब मतदान हुआ है उसी के ही आधार पर मतगणना भी पूरी पारदर्शी और जो कैंडिडेट्स हैं उनको दिखाते हुए उस पूरी तरीके से की जाएगी और किसी तरह की भी गड़बड़ी के कोई भी चांस इसमें नहीं है। और अगर फिर भी कोई कहीं पर भी कोई गलत काम या गड़बड़ी पैदा करने का प्रयास करेगा तो उससे सबल निपटा जाएगा। विक्रम राठौर, Global Voice, Lucknow.